Hi friends, welcome back to my channel Gopi Tiwari. और कैसे हो आप सब? और आज आ गया है कन्या पूजन ब्लॉग। तो मैंने जो है नवरात्रि में नवमी के दिन कन्या खवाई थी। तो वैसे मैं पहले खिला देती हूँ, लेकिन इस बार जो है मैंने लास्ट में नवमी को ही खिलाई थी। तो यहाँ पर जो है नहा धोकर मैं हो गई हूँ रेडी और सीधे मैं गई किचन में। और किचन में जाते ही मैंने सबसे पहले जो है दूध को बॉयल करने रख दिया और दूध जो है बॉयल हो जाएगा और उसके बाद जो है हम आधे दूध को ट्रांसफ़र कर लेंगे किसी और बर्तन में। और उसके बाद जो है सबसे पहले क्या बनाएँगे, खीर बनाएँगे कन्याओं के लिए। तो यहाँ पर जो है दूध मैंने उबलने रख दिया है, आप देख ही रहे होंगे इस तरीके से। और दूध उबल रहा है तो ये चावल भी मैं निकाल लूँगी। तो ये मैं चावल जो है निकालने के बाद धो करके थोड़े से पानी में मैं करके चावल को रख दूँगी। और चावल रख, थोड़ी देर जो है पानी में रखने से क्या होता है, चावल थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है तो खीर जो है जल्दी पकती है और थोड़ी गाढ़ी गाढ़ी भी हो जाती है। तो अगर आप और अच्छा टेस्ट खीर का चाहते हैं तो आप क्या करें जो है घी कढ़ाई में घी डालें और घी में जो है चावल धो करके थोड़े से रोस्ट कर लीजिए। और उसके बाद अगर छोटा चावल है तो कोई बात नहीं, रहने दीजिए, नहीं तो आप हल्का सा मिक्सी के जार में उसको दरदरा कूट लीजिए और उसके बाद आप डालिए। हाँ, और दूसरी साइड मैंने कुकर में रख दिए हैं चावल, वो सॉरी आलू उबलने रख दिए हैं, क्योंकि यहाँ पर मैं दही के आलू बनाने वाली हूँ कन्याओं के लिए, क्योंकि मैं दही के आलू बनाती हूँ, कन्या बहुत ही मन से खाती हैं। तो ये आलू जो है बॉयल हो गए थे। उसके बाद मैंने एक साइड जो है इलायची कूट के रख ली है, तो इलायची के दाने मैं निकाल लेती हूँ और उसी में जो जो चीनी के दाने डालने के बाद मैं उसको कूट लेती हूँ अदरक वाले खल्लड़ में। तो क्या है, बहुत ही महीन हो जाती है और उसका अच्छा फ्लेवर आ जाता है खीर में। तो ये एक साइड मेरी उबल रही है खीर, आप देख रहे होंगे, और एक साइड जो है मैंने रख दी है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाल दिया है देसी घी, क्योंकि जो है मैं यहाँ पर सबसे पहले पूजा के लिए टिकिया सेकूँगी। तो सबसे पहले मैं टिकिया मैंने आपको दिखाई ना, सबसे पहले मैंने टिकिया जो है सेक ली हैं। तो यहाँ पर और जो है मैं पूड़ियाँ ने सेक के ले रही हूँ कन्याओं के लिए। अच्छा, गरम मैं यहाँ पर इसलिए नहीं खिलाऊँगी क्योंकि कन्या जो है छोटी-छोटी होती हैं, तो उन्हें क्या है कि गरम पूड़ी जो है गरम लगेगी ना, तो इस वजह से मैं सेक करके रख लेती हूँ और ठंडी हो जाती हैं तो तब मैं उन्हें सर्व करती हूँ। तो इस तरीके से क्या है, ये मैं खाना सारा बना करके रख ले रही हूँ। आलू मेरे बॉयल हो गए हैं, तो उसके बाद क्या करेंगे, आलू को छील लेंगे और छीलने के बाद दही के आलू मैं बनाऊँगी।
और ये मैं पूड़ियाँ तल रही हूँ और तलने के बाद ये एक साइड आप देख रहे हैं खीर जो है मेरी बॉईल हो रही है। इलायची का काम मेरा हो गया, इलायची मैंने कूट के रख ली है। और सबसे पहले मैं खीर इसलिए चढ़ाती हूँ क्योंकि खीर क्या है, बनने में खीर को टाइम बहुत लगता है। और दूसरा ये है कि किचन में सबसे पहले मीठी चीज़ ही बनानी चाहिए। आज कन्या पूजन है तो इस तरीके से। और ये मैं दिखा रही हूँ आपको एक साइड मठे के आलू बन गए हैं। और ये मैं दिखा रही हूँ, मैंने कन्या पूजन की जो है प्लेट लगा ली है। और जो मैं उनका क्या बोलते हैं, पैर जो धुले जाएँगे तो वो सब मैंने रेडी करके रख लिया है। और यहाँ पर जो है मैंने आपको दिखाया, मैंने जो है सब्ज़ी, खीर सारी जो है ठंडी करने के लिए रख दी है, क्योंकि गर्म थी ना तो कन्या जो है नहीं खा पाती। तो और इस और इस तरह से ये हस्बैंड जो थे वो सामान लेने चले गए थे। और ये देखिए मैंने जो है कैमरा होल्ड पे लगा दिया था और स्टिक पे लगा दिया था मैंने। और ये देखिए आप देख रहे हैं सारी कन्या और लंगूर बोलते हैं, क्या बोलते हैं भैया, हमारे यहाँ तो लंगूर ही बोला जाता है। तो ये कन्या और लंगूर सारे आ गए। ये देखिए कन्या मेरी आ गई हैं और ये देखिए नव्या जी भी हैं, आप देख रही हैं नव्या जी बैठी हैं ये, तो ये भी आ गई हैं अपने घर से। तो बस कन्या सारी बैठ गई हैं। मैं यहाँ पर काउंट कर रही थी कि कन्या ज़्यादा हो जाए पर कम ना हो, तो मैं क्या है नौ से ज़्यादा ही हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन मैं कम नहीं खिलाती हूँ। और ये ग्यारह मेरी कन्या हो गई थी, तो ये मैं काउंट कर रही थी बाई चांस कोई कम हो तो मैं और फिर कुछ करूँ, बुलाऊँ कन्या को। तो यहाँ पर मैं इन दोनों को जो है थोड़ा स्पेस नहीं था तो मैंने जगह करके इन दोनों को बिठाला है और ऐसे ये दोनों बैठ गए हैं। और उसके बाद ये देखिए कन्या जो है बैठ गई हैं। बस अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले पैर पखारेंगे, हाँ यही बोला जाता है ना। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, सबसे पहले पैर पखारे हैं तो आ, मैंने चावल कटोरे में चावल थोड़े से डाल लिए और उसमें डाल लिया एक का सिक्का और उसमें भर लिया जल और उसी उसी से मैं देखो ये पैर पखार रही हूँ सभी कन्याओं के। तो यहाँ पर ये सबसे पहले हम पैर पखारेंगे, उसके बाद करेंगे तिलक, उसके बाद जो है खाना सर्व होगा। और यहाँ पर जो है सभी कन्याओं के मैंने पैर धो लिए हैं और ये हो गया काम ख़त्म। अब जो है सबके मैं लगाऊंगी तिलक, अक्षत रोली और अक्षत लगाऊंगी सबके माथे पर, कन्याओं के, लंगूर के।
इस तरीके से। और ये देखो मेरा बैठा है, बेटा बैठा हुआ है, क्योंकि ये सब इन कामों में बहुत पीछे रहता है। तो मैंने बोला कि भैया अभी आप बैठो, अभी सबको कन्याओं को खाना परोसना। तो ये बच्चों से ये काम करवाने चाहिए ताकि जो है बच्चों का जो है ये थोड़ा श्रद्धा रहती है बच्चों को, नहीं तो ये सब काम बच्चे नहीं करते हैं अक्सर। तो ये मैंने बैठा दिया, अभी मैं जो तिलक विलक कर लूँगी, उसके बाद जो खाना परोसवाऊँगी भैया से भी। तो ये सबके जो है मैं कर ही दे रही हूँ तिलक और रोली लगाई दे रही हूँ। और सभी बड़े मस्त हैं, आप देख रहे हैं जैसे कि इधर जो है झगड़ा चल रहा है, आप देख रहे हैं ना। और ये सब बच्चे आपस में बातें करते हुए। अब बस उसके बाद मैं लगाऊँ, प्लेट लगाऊँगी खाने की। ये देखिए मैंने बुला लिया है बेटे को और बस खाना जो है सर्व कर देंगे कन्याओं को। तो इस तरीके से हम सबसे पहले मैंने पैर पखारे और उसके बाद जो है मैंने रोली और चावल लगाई और इस तरीके से देखिए सब बच्चे जो है तब तक प्लेट से खेल रहे हैं। और ये मैं आ, पानी का ग्लास रख रही हूँ। देखिए मेरा बेटा भी परसवा रहा है और हस्बैंड जो है सामान लेने गए हैं क्योंकि मैंने जो बोला है कन्याओं को कुछ देने के लिए ले आओ तो वही वो लेने गए हैं। फल फल भी मैंने मंगाए हैं और कन्याओं को देने के लिए देखो क्या लाते हैं, देखते हैं। तो मैं अक्सर जो है कन्याओं को कुछ दे कर ही भेजती हूँ। गिफ्ट जो है कन्याओं को वैसे भी हमेशा देने चाहिए, क्योंकि कन्या पूजन जब करते हैं तो कन्याओं को कुछ ऐसा देना चाहिए जो वो खुश होकर अपने घर से जाएँ। तो इस तरीके से अब मैं परोसूँगी खाना। तो ये आ गई है सबसे पहले मैंने परोसी है खीर कन्याओं को। तो ये खीर जो है बच्चा परोस रहा है और उसके बाद जल जल भी मैंने दे दिया है सभी को। और यहाँ पर जो है ये चुन्नी जो है कर रही थी डिस्टर्ब तो इस वजह से मैंने इसको हटा दिया है। और ये देखिए कन्याओं को खाना सर्व हो रहा है। ये देखिए खीर बज, बेटा खीर परस रहा है। मैंने जो है मट्ठे के आलू सर्व किए हैं। उसके बाद सामान लेके आ जाएँगे हस्बैंड तो थोड़ा सा कन्याओं को वो भी सर्व करेंगे, क्योंकि कन्या तो वैसे भी छः महीने में एक बार ही आती हैं तो कन्या पूजन बड़े अच्छे से करना चाहिए। और हमसे जो बनता है वो मैं करती हूँ कन्या पूजन को। और हर किसी को कन्या पूजन ज़रूर करना चाहिए। मैं जो है, क्या है, नवरात्रि व्रत तो मैंने नहीं रखा था, क्योंकि नवरात्रि के दो दिन पहले जैसा मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया, मेरी तबीयत हो गई थी ख़राब तो उस वजह से मैं नहीं रही थी। नवरात्रि व्रत, वैसे मैं नवरात्रि व्रत करती हूँ, लेकिन मैं क्या करती हूँ, कलश भी रखती हूँ, जोत भी जलाती हूँ और नौ दिन पूजा पाठ भी करती हूँ और लास्ट में कन्या भी खिलाती हूँ। तो कि इससे क्या है कि आप व्रत रहो या ना रहो, लेकिन इतना कुछ करना चाहिए क्योंकि छः महीने बाद ही नवरात्रि आती हैं और यहाँ पर हस्बैंड जो है सामान लेकर आ गए हैं। तो ये हस्बैंड भी आ गए हैं सामान लेकर के। तो अब ये हाँ ये मैं परस रही हूँ पूड़ियाँ। तो पूड़ियाँ परसने के बाद कन्याएँ कर पूड़ियाँ खाने, वो खाना खाने लगेंगी और उसके बाद ये देखिए बेटा भी परस रहा था। तो अब ये देखिए नव्या से कुछ कह रहा है, <laughs> उससे बहुत ही उलझता है। तो यहाँ पर मेरी कन्याएँ जो है खाना खाने लगी हैं। और उसके बाद मैंने हस्बैंड को बुला लिया। मैंने कहा, आप भी थोड़ा बहुत सर्व कर लो, क्योंकि क्या है, कन्याओं को खाना सभी लोगों को खिलाना चाहिए। बच्चे से भी मैं परोसवाती हूँ, हस्बैंड से भी और ख़ुद भी परोसती हूँ, ताकि जो है ये सब इतना करना चाहिए। ये देखिए बच्चे बड़े आनंद से खा रहे हैं, ये देखिए। और बस बच्चों ने खाना खाया अच्छे से और मैंने हस्बैंड से भी परसवाया है। उसके बाद हस्बैंड लाए थे, ये मैं चुन्नी भी मंगाई हुई हूँ तो सबसे पहले मैं उड़ाऊँगी कन्याओं को चुन्नी। तो चुन्नी उड़ाने के बाद ये देखिए, चुन्नी मैं उड़ा दूँगी सबको और चुन्नी उड़ाने के बाद हाँ ये मैं हाँ किसी को सब्ज़ी चाहिए थी बच्चों को तो मैं सब्ज़ी देने लगी और इस तरीके से हाँ तो ये कन्याएँ जो है खाना खा रही हैं और मैंने जो है सबको चुन्नी उड़ाई, उसके बाद जो भी मैंने गिफ्ट दिए थे वो दिया है। तो इस तरीके से जो है कन्या पूजन मेरा हुआ, बड़े अच्छे से सबने खाया है। मैं क्या करती हूँ, मैं पहले कन्या इसलिए खिलाती हूँ क्योंकि फिर कन्याएँ खाती नहीं हैं नवमी के दिन। लेकिन भगवान की कृपा से, माता रानी की कृपा से कन्याओं ने खूब बड़े आनंद से खाया है। और जो मेरे अंदर ये रहता था कि ना कन्या खाएँगी नहीं, अच्छे से नहीं खाती हैं, नवमी के दिन क्या होता है ना, सभी को, सभी लोग कन्या खिलाते हैं तो अक्सर जो है कन्याओं का भर जाता है पेट तो वो बहुत ही फिर मन से खाना नहीं खाती हैं। तो लेकिन ये जो है नहीं हुआ, सब कन्याओं ने बड़े प्रेम से खाना खाया है और ये मैंने उड़ा दी है चुन्नी और उसके बाद जो है कि जो गिफ्ट वगैरह हाँ ये गिफ्ट मैंने दिया है, उसमें एक मैंने कॉपी दी है और कलर का कलर का वो दिया है, कलर बॉक्स हाँ और ये मैं बेटे से दिलवा रही हूँ क्योंकि क्या है, ये विद्या कन्याओं को देने से ना सरस्वती की अपार कृपा रहती है तो ये विद्या कन्याओं को ज़रूर देनी चाहिए। ज़रूर क्या मैं अक्सर गिफ्ट देती ही हूँ कन्याओं को कुछ ना कुछ मैं गिफ्ट देती हूँ ताकि कन्या मेरी खुश होकर जाएँ। तो इस बार मैंने नेल पेंट दान की है, फल में मैंने फल भी दान करने चाहिए तो फल में मैंने केले दान किए हैं और गिफ्ट किए हैं और एक स्केच कलर का पाउच है और इस तरीके से ये देखिए कन्याएँ मेरी खा चुकी हैं खाना, गिफ्ट भी उन्हें मिल गया है। तो ये सब देखिए चल दी हैं अपने घर को। तो ये देखिए हो गया मेरा कन्या पूजन और मैं जो है बाहर तक कन्याओं को भेजने गई थी और कन्याओं को जो है बेटा गाड़ी से ले आया था और सामने जो है गली की ही थी तो सभी को आ, क्या है हम मेरा जो मोहल्ला वैसा नहीं है मेरा रोड के किनारे जो है मेरा घर पड़ता है और सामने जो है गली में मोहल्ला है तो वहाँ से कन्याओं को बुलाना पड़ता है। और वहीं पर नव्या का घर भी है जो नव्या जी हमारी वीडियो में अक्सर रहती हैं उनका घर भी गली में है। तो इस तरीके से गाड़ी से ही बच्चा ले आया था कन्याओं को और गाड़ी से ही वो अच्छे से छोड़ने जा रहा है। तो ये जो है कन्या खा चुकी है खाना और उसके बाद ये देखिए बेटा जा रहा है छोड़ने। तो मैं इसलिए खड़ी हूँ क्योंकि बैक ऐक कर रहा था वो गाड़ी तो मैंने कहा थोड़ा सा खड़े रहते हैं। और उसके बाद क्या है, कन्या भी जा रही थी। क्या होता है ना, कन्या आती हैं तो थोड़ा अच्छा लगता है। और ये हो गया मेरा कन्या पूजन। तो इस तरीके से ये कन्याएँ चली गई और उसके बाद मैं गई थी मंदिर में पूजा करने। तो ये देखिए मैं जा रही हूँ मंदिर में। तो मंदिर में क्या है, मैंने, मैं नौमी को जो है दीपक जलाती हूँ तो ग्यारह मैंने दीपक जलाए हुए हैं। और मंदिर में भी मैंने भोग रख, लगा दिया है क्योंकि मैंने पहले हस्बैंड को दे दिया था तो वो पूजा करने गए तो उन्होंने ये भोग लगा दिया था। और उसके बाद जो मैंने कन्याओं को गिफ्ट किया था वो मैंने जो है देवी माँ के पास भी रखा है और इस तरीके से और चुन्नी भी मैंने एक देवी माँ को ओढ़ाई। क्या था ना, कन्या, मैंने सोचा पहले कन्या खिला देती हूँ, उसके बाद जो है मंदिर में पूजा कर लूँगी। तो ये मैं आ गई हूँ मंदिर में तो ये मंदिर में मैं हवन वगैरह कर रही हूँ। देवी जी की मैंने अठौरी वगैरह चढ़ा दी हैं और खीर और दीपक भी मैंने जला दिए हैं। ग्यारह मैं दीपक जलाती हूँ नौमी को। और वैसे तो मैं रोज़ ही दीपक जला के पूजा करती हूँ, लेकिन क्या है, जो नौमी को मैं ग्यारह पूरे दीपक जलाती हूँ और उसके बाद मैं पूजा करती हूँ। यहाँ पर मैं कर रही हूँ हवन। तो मैंने अपना, मेरा छोटा सा डेली के लिए मेरा छोटा सा हवन है और वैसे जो है आपने मेरी पिछली वीडियो में देखा होगा, बाहर जो है मंदिर के जस्ट बाहर ही एक हवन कुंड बना हुआ है तो बड़ा अगर हवन होता है तो उसी में होता है। तो पिछला मैंने ब्लॉग डाला था ना पूजा हुई थी और हवन हुआ था, उसमें आप चेक कर सकते हैं। और इस तरीके से मैंने हवन वगैरह कर लिया है मंदिर में और उसके बाद जो है हम आ, हम और मेरे हस्बैंड जो है बेटे को मैंने पहले खिला दिया था क्योंकि कन्या खाने के बाद वो छोड़ा कन्याओं को छोड़ने गया था, छोड़ने के बाद आया तो मैंने उसको खाना परस दिया था तो वो खा चुका है। बस हम लोग जो है पूजा कर रहे हैं, हम और मेरे हस्बैंड। तो यहाँ पर जो है ये मैं आरती कर रही हूँ देवी जी की। तो आरती करने के बाद फिर मैं आऊँगी और कमरे में आई और कमरे में आने के बाद फिर हम लोगों ने खाना खाया। तो ये मेरा हो गया है कंज का पूजन, कन्या पूजन ब्लॉक और एक फ़र्स्ट डे का ब्लॉग भी मैंने डाला है तो आप लोग जो है उसको भी चेकआउट कर सकते हैं हमारे चैनल पर जाकर। और प्ली, प्लीज़ हमारी वीडियो देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिएगा। आपका सहयोग रहा तो आगे तक जाएँगे और आप लोग जो है मुझे आगे तक ले जाइए और आप लोग जो है वीडियो को पूरा देखा करिए बड़ा बड़ा के मत देखिए और इस तरीके से ये मेरा ब्लॉग हुआ कंप्लीट। और ये हो गई मेरी पूजा और उसके बाद जो है हम जाएँगे। और ये हो गई कंप्लीट मेरी पूजा, हवन भी मैंने कर लिया है। और ये देखिए, और अब मैं जा रही हूँ कमरे में खाना वाना खाऊँगी। तो ये हुआ मेरा कंज का पूजन ब्लॉग। वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Okay, bye bye.